नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल सोमवार को भी ED के सामने पेश नहीं होंगे। एजेंसी ने 17 फरवरी को छठा सम्मन भेजकर उन्हें आज पूछताछ के लिए बुलाया था। हालांकि ये सम्मन कोर्ट के दखल के बाद जारी हुआ था। इसे लेकर आम आदमी पार्टी ने कहा है कि ED के सम्मन गैरकानूनी है। जब इन सम्मन की वैधता को लेकर कोर्ट में सुनवाई चल रही है तो बार-बार सम्मन भेजने की जगह एजेंसी को कोर्ट के फैसले का इंतजार करना चाहिए। दरअसल इससे पहले ED केजरीवाल को 2 फरवरी, 17 जनवरी, 3 जनवरी, 21 दिसंबर और 2 नवंबर को सम्मन भेज चुकी थी। जब 5 सम्मन के बाद भी दिल्ली सीएम पूछताछ के लिए नहीं आए तो ED ने राउज एवेन्यू कोर्ट में याचिका लगाई थी। 14 फरवरी को कोर्ट ने केजरीवाल से कहा था कि आप 17 फरवरी को अदालत में हाजिर होकर पेशी में न जाने की वजह बताएं। तब मुख्यमंत्री वर्चुअली कोर्ट में पेश हुए। उन्होंने कोर्ट को बताया कि विधानसभा में विश्वास प्रस्ताव पर चर्चा और बजट सत्र के कारण वे कोर्ट में शारीरिक रूप से उपस्थित नहीं हो सके। अगली सुनवाई 16 मार्च को है, उस दिन वे कोर्ट में पेश होंगे।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।